जै मातादी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे मार्च महा के दूसरे सप्ता के बारे में यानि 8 मार्च से 14 मार्च 2022 के धनुरासी फल के बारे में धनुरासी के लोगों के लिए मार्च का यह सप्ता कैसा रहेगा इस सप्ता में कौन ग्रह कहां इस्थित होगा और आपकी रासी पर कैसा प्रभाव डालेगा ग्रहों के प्रभाव से आपके व्यपार, विबसाय, नौकरी, सिक्छा, स्वास्त, पारिवरिक जीवन, प्रेम जीवन और दाम पत्ते जीवन पर क्या असर पड़ेगा जानेंगे सभी बातों के बारे में दोस्तो आगे बढ़ें इससे पहले आपसे निविदन हैं हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर दें बेल आइकन को प्रेस कर दें और जुड़ जाए हमारे चैनल के साथ बात करें सबसे पहले इस सप्ता में ग्रहों के इस्थिति क्या होगी तो मंगल देव पूरे सप्ता आपके दित्य भाव में व्राजमान होंगे और मंगल देव के साथ साथ यहां शुक्र देव और सनी देव भी आपके दित्य भाव में व्राजमान होंगे यानि मंगल, शुक्र और सनी तीनों आपके दूसरे भाव में त्रिग्रही योग का निर्मान करेंगे बुद्ध देव आपके तीसरे भाव में वराजमान होंगे और बुद्ध देव के साथ साथ देवगुरु ब्रस्पति और सूर्य देव आपके तीसरे भाव में वराजमान होंगे यानि आपके तिरते भाव में तीन ग्रह बुद्ध, सूर्य और गुरु मिलकर त्रिग्रही योग का निर्मान करेंगे और यहां सूर्य है बुद्ध के साथ मिलकर बुद्धा दित्य योग भी बनाएगा तो यानि दो त्रिग्रही योग इस सब्ता बनेंगे एक तो आपके दूसरे भाव में और एक तीसरे भाव में और ये दो त्रिग्रही योग आपके लिए नए बदलाव लाएंगे और यहां राहू आपके छटे भाव में वराजमान होंगे और के तो आपके 12 भाव में वराजमान होंगे बात करें इस सप्ता चंद्रमा की इस्थिती के बारे में तो सप्ता की सुरुवात में चंद्रमा आपके सस्टम भाव में गोचर करते हुए सप्तम और अस्टम भाव तक गोचर करेगा यानि सप्ता तीन भावों में चंद्रमा गोचर करेगा और बात करें इस सप्ता के महत्पून योगों के बारे में, महत्पून दिनों के बारे में सप्ता की सुरुवात सर्वार्शिध्धी योग से होगी और इस सप्ता में 8, 9, 13, 14 मार्च को सर्वार्शिध्धी योग बनेगा और 9 मार्च को 3 पुस्कर योग का निर्मान होगा 10 मार्च को गज केसरी योग होगा और 13 मार्च को रवी पुष्य योग बनेगा इस सप्ता महत्पून योगों का निर्मान होगा और 10 मार्च को दुरगाष्ट मी व्रत होगा यानि होलास्टक प्रारम हो जाएंगे और सब्ता के अंत में 14 मार्च को आमलकी एकादसी यानि रंग भरी एकादसी होगी जो की भगवान विस्नों को समर्पित होती है पेसे वर लोगों के लिए वैपार वैबशाय करने वाले लोगों के लिए यह सब्ता परेशाणियों से छुटकारा दिलाने वाला होगा आपके कारिय चेत में जो भी परिशानिया जो भी समश्या हैं वो खत्म होंगी और एप्रत्यासित लाभ की प्राप्ति होगी आपने ऐसा सोचा भी नहीं होगा इतना आपको लाभ इस दोरान प्राप्त होगा और इस अपता में स्वास्ता बहुत अच्छा होगा क्योंकि कैई ग्रहों की सुप दरस्टी आपकी सीहित को मजबूती देगी साथ ही आपको पुरानी चली आ रहीं बीमारियों से भी निजात मिलेगी इस सप्ता आपका मन खुश मिसाज रहने के योग बनेंगे संभवे आपके माता पिता या आपका साथ ही किसी जरूरी काम के लिए इस सप्ता आपसे पैसे मांग सकता है जिसके चलते आपको उने पैसे देने भी पड़ेंगे लेकिन इस से आपके आर्थिक हालात खराब होने की संभवन बढ़ जाएगी इस सप्ता आपकी अपेक्छा से ज़्यादा आपको अपने बड़े भाई बहन का सहयोग मिलेगा जिसके कारण आप अपनी किसी बड़ी मुसीबत से निकलने में सफल होंगे हलाकि इसके लिए आपको बिना संकोच उनके सामने अपनी परिशानियों को वेक्ट करने के अफशक्ता होगी केरियर और पेशे के लिहाज से आपको इस सप्ता आपने तनाव और जीवन में आ रहे उतार चड़ाव से निजात मिलेगी क्योंकि ये समय आपके जीवन में कुछ ऐसे अच्छे बदलाव और ये प्रत्यासित घटरान लेकर आने वाला है जिसका आप काफी समय से इंतजार कर रहे थे यदि आप घर से रहकर दूर पढ़ाई कर रहे हैं तो इस सप्ता अच्छातर अपनी पढ़ाई में अच्छा प्रदर्सन करेंगे लेकिन बीच बीच में घरवालों की याद कुछ रुकावटे पैदा कर सकती है इसलिए आपको स्वयम को अपनी उच्छतम सीमा तक मेहनत करने के लिए तैयार रहना होगा इसके लिए आप अपने घरवालों से फॉन पर बात करके अपनी व्याकुलता को सांथ कर सकते हैं इस रासी के जो लोग ए विवाहित हैं उनके विवा के प्रस्ताव आने की संभावना रहेगी और बेरोजगार लोगों को रोजगार के नए अवसर प्राप्त होंगे और आपके लिए कुछ नए बदलाव इस सप्ता देखने को मिलेंगे जो आपके जीवन में खुशाली लाएगी और बुद्धादित्य योग छात्रों के लिए भी वेपार वेबसाईयों के लिए भी और नौकरी पेसेवर लोगों के लिए भी सुब फल्दाई साबित होगा इस दोरान किया गया निवेस भी आपको अच्छा फायदा देगा और इस सप्ता में 13 मार्च का दिन प्रेमियों के लिए बहुत सुब साबित होगा और बिजनिस करने वाले लोगों के लिए पूरा ही सप्ता सुब रहेगा इस दोरान 11 और 12 मार्च को आपको थोड़ा केरफुल रहना होगा आपके विरोधी या आपके सत्रू इस दोरान सक्रिय होंगे तो उनसे थोड़ी सी सावधानी रखनी होगी गुसे पर काबू रखना होगा यदि आप वाहन चला रहे हैं तो वाहन चलाते समय थोड़ी सावधानी रखेंगे और इस सब्ता के सुरुवात में 8, 9 और 10 मार्च को जो लोग शेयर मार्किट में निवेश करते हैं या किसी प्रॉपर्टी में निवेश कर रहे हैं तो निवेश करने के लिए ये तीनों ही दिन आपके लिए ज़ादा अच्छे होंगे कुल मिलाकर देखा जाए तो ग्रहों की इस्तिती आपके पक्ष को मजबूत करेगी और इस सब्ता में बनने वाला त्रिग्रही योग आपको सुबफल देने वाला होगा और स्वास्ते भी अच्छा होगा कुछ नए अच्छे बदलाव देखने को आपको मिलेंगे आपके जीवन में खुशाली होगी सुख सम्रिद्धी में बढ़ोतरी होगी तो दोस्तो ऐसी जानकारी लेने के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहें चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें जै मता दी दोस्तो